तो गाइस pokémon की एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो यार pokémon एक बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल सीरीज है और इसके पीछे का रीज़न है इसके इतने सारे कैरेक्टर्स और एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी दुनिया। pokémon की कंपनी ने हमेशा हमें ये दिखाया है कि उनकी स्टोरी लाइन कितनी ज़्यादा कमाल की होती है। उनके बताने का तरीका ना बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, हर एक चीज़ में बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स हैं और इन्हीं में काफ़ी अच्छे माइथोलॉजीज और लोर भी हैं। तो आज गाइस हम लोग देखने वाले हैं pokémon वर्ल्ड के ओरिजिन से लेकर माइथोलॉजीज को, और हम कुछ प्लेसेस के ओरिजिन को भी देखेंगे कि आखिर वो क्यों एग्जिस्ट करती हैं। तो चलो यार आज एक बार फिर से चलते हैं इस pokémon वर्ल्ड के कमाल के एडवेंचर में। Number 10, the unknown language. तो अननोन्स पूरे pokémon वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा स्ट्रेंजेस्ट क्रीचर्स हैं। ये पहली बार हमें pokémon गोल्ड एंड सिल्वर के गेम्स में बताए गए थे, जहां पर प्लेयर को इनके बारे में कुछ भी नहीं पता होगा कि आखिर ये क्या कहना चाहते हैं और इनसे कौन सी लैंग्वेज बनती है। लेकिन pokémon में ना इसके बहुत ही ज़्यादा सीक्रेट्स हैं और बहुत ही बड़ी माइथोलॉजी है। pokémon वर्ल्ड के अलावा भी अननोन्स का एक खुद का वर्ल्ड है और वो लोग एक खुद की ही लैंग्वेज को बोलते हैं। लेकिन गाइस ये अभी तक डिस्कवर नहीं हुआ कि आखिर अननोन्स आखिर कहाँ से आए हैं और इनकी ये लैंग्वेज कौन सी लैंग्वेज है। और एक और सवाल यहाँ पर खड़ा ये होता है कि आखिर ये लोग जो भी लैंग्वेज बोलते हैं तो ये लोग खुद अल्फाबेट्स में क्यों हैं, आखिर इनका शेप दूसरे पोकेमॉन्स के जैसा क्यों नहीं है। ये pokémon वर्ल्ड की एक अननोन मिस्ट्री है। Number 9, Drifloon's creation and kidnapping. तो I think Drifloon अभी तक के सबसे ज्यादा क्रीपीएस्ट pokémon में से एक है। कहा जाता है कि जो आत्माएं अपना रास्ता भटक जाती हैं वो ड्रिफ्लून ही बन जाते हैं और जितनी ज्यादा इन्हें सोल्स मिलती जाएंगी ये उतने ही ज्यादा होते जाएंगे। माना जाता है ड्रिफ्लून बच्चों को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं और इसलिए ये उन्हें किडनैप भी करते हैं। बच्चों को तो यही लगता होगा ना कि ये तो नॉर्मल सा बलून है, लेकिन असल में ये एक बहुत ही बड़ा किडनैपर है और अभी तक नहीं पता कि ये उन बच्चों के साथ में क्या करता है किडनैप करने के बाद। ये pokémon दिखने में भले एक बलून हो लेकिन ये सच में बहुत ही डरावना है। नंबर 8 में है स्पिरिटूम। तो गाइस pokémon वर्ल्ड में स्पिरिटूम एक बहुत ही मिस्टीरियस pokémon है और शायद इस लिस्ट में हमने इससे पहले जितने भी पोकेमॉन्स देखे ना वो इसके सामने कुछ भी नहीं है। ये pokémon हमें कीस्टोन के अंदर मिलता है। इसके पीछे की माइथोलॉजी है कि एक बार जब 108 सोल्स मतलब 108 आत्माएं एक साथ मिली थी तब एक स्पिरिटूम बना था और फिर pokémon वर्ल्ड के कुछ मंक्स ने अपने मंत्रों की मदद से इसे कीस्टोन में सील कर दिया था। इसलिए तुम लोग कह सकते हो कि स्पिरिटूम 108 आत्माएं हैं जो कि बहुत ही ज्यादा ईविल थी और अगर ये कीस्टोन में बंद नहीं होता तो pokémon वर्ल्ड में बहुत ज्यादा तबाही होती। नंबर 7 में है लेजेंडरी ट्रियोस। तो यार pokémon वर्ल्ड में लेजेंडरी पोकेमॉन्स एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। भले ही कोई सा भी गेम हो, कोई भी रीजन हो, वहां पर खुद का एक legendary pokemon होता ही है।
लेकिन गाइस यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी मिस्ट्री है कि आखिर हमेशा legendary pokemon ट्रियो में ही क्यों होते हैं। मतलब तुम लोग यार खुद ही देखो, शुरुआत से लेकर अभी तक हर एक रीजन में पोकेमॉन्स के ट्रियोज होते हैं, लेकिन आखिर क्यों? मतलब ऐसा बहुत ही कम हुआ होगा जब दो पोकेमॉन्स बताए होंगे, लेकिन मोस्ट ऑफली ना तीन ही legendary pokemons के ट्रियोज होते हैं। तुम खुद देख लो, चाहे तुम कोई भी रीजन उठाकर देख लो, हमेशा तीन ही होते हैं। लेकिन आखिर ऐसा क्यों है ये हमें कभी नहीं पता चला। पोकेमॉन वर्ल्ड की ये एक ऐसी माइथोलॉजी है जिसे समझना बहुत ही मुश्किल है। नंबर 6 में है एलियंस। तो अब तुम मानो या नहीं मानो, लेकिन पोकेमॉन वर्ल्ड में एलियंस होते हैं। भले ही तुम यार रियल लाइफ में एलियंस को मत मानो, लेकिन पोकेमॉन वर्ल्ड में एलियंस एग्जिस्ट करते हैं। यहाँ पर कुछ ऐसे पोकेमॉन्स थे जो कि यार इस वाली दुनिया के थे ही नहीं, मतलब वो अर्थ के नहीं थे और इनमें से किसी भी रीजन के नहीं थे, वो लोग किसी और ही दुनिया से आए थे। हमने एक बार एक एपिसोड में भी देखा है कि क्लेफेरीज दूसरे प्लेनेट में जाना चाहती हैं क्योंकि वो उनका असली घर है। और वहीं दूसरी तरफ हमने इतने ज्यादा पावरफुल डिऑक्सिस को भी देखा है जो कि माना जाता है कि वो स्टार्स में रहता था। और यहाँ पर और भी पोकेमॉन्स है जैसे कि स्टार्मी, सोल रॉक और भी ऐसे बहुत सारे हैं। तो यार ये एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंज क्वेश्चन है कि ये किस प्लेनेट से आए हैं और आखिर क्या ये जहाँ से आए हैं वहाँ पर और भी ऐसे अदर पोकेमॉन्स होंगे, मतलब कुछ अलग ही क्रीचर्स जो कि दूसरे प्लेनेट में रहते हैं। तो अगर हमें कभी दूसरे प्लेनेट के पोकेमॉन भी देखने को मिले तो बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा। Number 5 magic. तो एलियंस बस एक ऐसी चीज़ नहीं है जो कि पोकेमॉन वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती है, यहाँ पर मैजिक भी है। हाँ सही कहा, वही जादूगरी। पोकेमॉन वर्ल्ड में हैरी पॉटर जैसी जादूगरी भी होती है। हमें यहाँ पर कई बार ऐसी चीजें बताई गई हैं जिनमें जादूगरी का यूज हुआ था, और साथ ही साथ आबरा की भी यार एवोल्यूशनरी लाइन देखोगे तो उसमें भी ये सब चीजें हैं। और अगर तुम्हें एक एपिसोड याद हो जिसमें एक ऐसी विच थी ना जो कि इंसानों को पोकेमॉन्स में बदल देती थी, इससे ये समझ में आता है कि पोकेमॉन वर्ल्ड में मैजिक होता है। Number 4 legendary dogs. तो यार लेजेंडरी बीस्ट को कौन नहीं जानता, जिसमें राइकू, एंटी और सुइकून है। ये लोग ना पूरी फ्रेंचाइजी के सबसे जाने माने लेजेंडरी कैरेक्टर्स हैं, पर इनके ओरिजिन्स में जो माइथ छुपा है ना वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रेंज और बहुत ही मिस्टीरियस है। माना जाता है ये पहले डॉग पोकेमॉन्स थे जो कि मर गए थे, उसके बाद इन्हें legendary pokemon होहो ने जिंदा किया और इन्हें नई पावर्स और नई जिंदगी दी, जिसके बाद में इनकी लाइफ का एक नया ही मकसद है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि आखिर ये पहले कौन से पोकेमॉन्स थे और आखिर इनका टाइप क्यों ऐसा है और इनके पास में पहले कौन सा टाइप था, ये सब चीज़ें ना गाइस हमें पोकेमॉन वर्ल्ड में कभी भी एक्सप्लेन नहीं की गई। Number 3 Arceus is God. तो यार हमने हमेशा से ये सुना है कि आर्सियस एक गॉड है, मतलब वो पूरे पोकेमॉन वर्ल्ड को बनाने वाला है, उसने ही सभी पोकेमॉन्स बनाए हैं, इसलिए वो हर एक चीज़ का निर्माता है, वो ही क्रिएटर है, वही सब कुछ है। और इस चीज़ के बारे में हमें सिनो रीजन से पता चला था। लेकिन यार ये चीज़ थोड़ी अजीब नहीं है कि पोकेमॉन वर्ल्ड का गॉड एक पोकेमॉन है, मतलब वहां पर इंसान भी एग्जिस्ट करते हैं, तो आखिर क्यों?
कि वो एक pokémon ही गॉड है। ये चीज़ ना थोड़ी सी अजीब भी है। हाँ, हमने वैसे दूसरे या legendary pokemons को देखा है, लेकिन उन्हें गॉड कहना क्या जरूरी है और क्या सच में वो लोग गॉड है? मे बी ये सब कुछ एक बहुत ही बड़ी मिस्ट्री है हम सभी के लिए। Number 2, the great war. तो यार माना जाता है pokémon वर्ल्ड में बहुत पहले एक वॉर हुई थी, मतलब जो गेम्स में इंसिडेंट होते हैं उनके पहले एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी वॉर हो चुकी है। और ये चीज़ ना 100% कंफर्म है क्योंकि हमें बहुत बार इसके बारे में बताया गया था pokémon के सीरीज और गेम्स में। इनमें से असली फाइट जो हुई थी ना वो कैंटो रीजन और जोटो रीजन के बीच में हुई थी। हालांकि यार अभी भी यहाँ पर टीम गैलेक्टिक और टीम रॉकेट जैसे बुरे लोग भी हैं जो कि पूरे pokémon कम्युनिटी में ना अभी भी वॉर करवाना चाहते हैं, और जो पहले हुआ था वो एक बार फिर से हो सकता है। लेकिन यार ये सोचने में थोड़ा अजीब नहीं लगता कि pokémon वर्ल्ड इतना ज़्यादा पीसफुल है? मतलब वहाँ पर ऐसा देखने से कभी लगता ही नहीं कि वहाँ पर इतनी बड़ी लड़ाइयाँ हो सकती है। लेकिन सोचो इस पीसफुल वर्ल्ड में कभी एक बहुत ही बड़ी वॉर हुई थी जिसमें काफ़ी सारे pokémon और इंसान मारे गए थे। लेकिन इन सब चीज़ों के बाद ही आज pokémon वर्ल्ड बहुत ही ज़्यादा पीसफुल है। Number 1, Kadabra was a kid. तो यार पूरे pokémon वर्ल्ड में मुझे सबसे ज़्यादा वियर्ड थ्योरी और सबसे ज़्यादा वियर्ड चीज़ यही लगती है कि कडावरा पहले एक इंसान था। I don't know यार ये थ्योरी सच है या नहीं, लेकिन इसकी पॉकेडेक्स एंट्री में ये सब कुछ बताया गया है कि एक इंटेलिजेंट लड़का एक दिन कडावरा में बदल गया था। बहुत सारी ऐसी काफ़ी सारी थ्योरीज हैं और मैंने भी इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने इसके ऊपर पूरा डिस्कशन किया था, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखना, उसमें बहुत ही अच्छी थ्योरीज है। लेकिन गाइज अगर तुम्हें ना पता हो तो मैं शॉर्ट में समझा देता हूँ। एक लड़का जो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट था और उसके पास में साइकिक पावर्स थी, जब वो एक दिन सोकर नींद से उठा तब वो कडावरा pokémon में बदल चुका था, जिससे उसे कमाल की साइकिक पावर्स भी मिल गई। लेकिन गाइस मुझे ये बहुत ही ज़्यादा क्रीपी और अजीब लगता है क्योंकि सोचो वो एक pokémon बन गया है जिसे आज लोग बॉल से पकड़ के लड़वाते हैं। सोचो ये कितना ज़्यादा अजीब है। सो गाइस ये थे यार 10 pokémon वर्ल्ड के अजीब से माइथ्स और उनके ओरिजिन्स। I hope यार आप सभी को ये लिस्ट पसंद आई होगी और आप लोग चाहते हो और भी ऐसी वीडियोस देखना तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर ऑन करना। और यार इस वाली वीडियो को लाइक भी करके जाना और आप लोग चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो, वहां पर मैं अपने बारे में और दूसरे एनिमेस के बारे में बात करता हूं, तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर जरूर चेक करना। तो गाइस मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
Pick up.